Hello doston, आप सभी का स्वागत है suku ki veg thali में। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी और आलू के बहुत ही टेस्टी पराठे। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं गोभी और इसको मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके ले लिया है, डंडी हटाकर। और देखिए यहाँ पर मैंने आलू लिए हैं जिनको इस तरीके से पतले-पतले टुकड़ों में काट करके ले लिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इसे हम कैसे बनाते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो देखिए यहाँ पे हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। हम इसमें डाल रहे हैं तेल। तो यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रही हूँ, आप जो खाते हैं वो तेल ले लें। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे गोभी को जो हमने काट करके रखा हुआ था। तो देखिए हमने गोभी को डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू को इसी के साथ और दोनों को हम कर लेंगे मिक्स इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे आलू और गोभी मिक्स हो चुका है। अब हम इसको ढक करके एक से दो मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए एक से दो मिनट हो चुका है। अब हम इसको चला ले रहे हैं। तो इस तरीके से हम इसे चला लेंगे और सब्जियों को पकाते समय गैस का फ्लेम हम धीमा रखेंगे। तो देखिए हमने सब्जियों को चला लिया है। अब हम इसको ढक करके फिर से एक से दो मिनट तक पकाएंगे। हमें सब्जियों को इसी तरह ढक करके एक से दो मिनट पकाना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको फिर से चला लिया है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से हमें बीच-बीच में सब्जियों को चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे इसको बारीक सा कूट करके ले लिया है, आप चाहें तो इसको एकदम महीन पीस करके भी, भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर और साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और तीन से चार हरी मिर्च को काट करके एकदम बारीक सा मैंने यहाँ पे डाल दिया है।
अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें कि आपको कितना नमक चाहिए उस हिसाब से। अब इन सबको हम कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। देखिए सब्जियों को हमें मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे ये मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, बिल्कुल थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल दिए हैं। अब इन इसको हम ढक करके फिर से दो से तीन मिनट तक पकाएंगे और बीच-बीच में हम सब्जियों को चेक कर लेंगे कि ये जल तो नहीं रहे हैं और फ्लेम हम धीमा ही रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सब्जियों को फिर से चला लिया है। अब इन्हें हम फिर से ढक करके एक से दो मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर ये एक से दो मिनट हो चुका है। अब हम इसको फिर से चला ले रहे हैं। और दोस्तों हमें इन सब्जियों को अब चलाते हुए ही इस तरीके से मिक्स करना है और हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दबाते हुए हमें चलाना है ताकि ये पूरा आपस में एक दूसरे से मिल जाए। देखिए इसी तरीके से हमें चला चला के इसको मिक्स करना है और इसका मॉइस्चर जो भी है हमें ख़त्म कर लेना है। तो देखिए इसी तरीके से पूरा अच्छी तरह से हमें चलाते रहना है। तो देखिए यहाँ पे सब्जियाँ मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसमें डाल दे रहे हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। तो यहाँ पे मैंने धनिया पत्ती डाल दिया है। अब इसको भी हम मिक्स कर लेंगे सब्जियों के साथ। तो देखिए इसमें पता भी नहीं चल रहा है कि गोभी कौन सा है, आलू कौन सा है। इस तरीके से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये अब मिक्स हो चुका है। गैस को हम बंद कर ले रहे हैं और इसको अब हम एक बर्तन में निकाल करके ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम आटा गूँथ लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा छोटी चम्मच अजवाइन और छोटी चम्मच काला जीरा या फिर जिसको हम बोलते हैं कलौंजी या फिर मंगरेला, और इन सबको हम कर लेंगे मिक्स। और इसमें हम पानी डालकर, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एकदम मुलायम आटा गूँथ लेंगे, जैसे हम रोटी और पराठों के लिए लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने आटा गूँथ लिया है। अब चलिए हम पराठा बनाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसकी लोई तोड़ लेते हैं। तो इस तरीके से इस तरीके से हमने लोई तोड़ लिया है पूरा। अब चलिए हम पराठा बनाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हम एक लोई को इस तरीके से लेंगे, हाथों पे घुमाते हुए इसको हम गोल करेंगे और दोनों अंगूठों से इस तरीके से घुमाते हुए हम इसको एक कटोरी का शेप दे देंगे और इसमें हम मिक्सचर को डाल लेंगे। देखिए इस तरीके से, और चम्मच से या फिर हाथों की सहायता से इसको दबाते हुए हम अंदर की तरफ कर लेंगे और फिर हम दूसरे हाथ से घुमाते हुए इसको बंद कर लेंगे। देखिए इस तरीके से बिल्कुल। दोस्तों इस पराठे को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसमें ना ही हमें गोभी को कद्दूकस करना है, ना ही उसे उबालना है। तो देखिए यहाँ पे हमने मसालों को भर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इस तरीके से हाथों से घुमाते हुए थोड़ा सा फैला लेंगे इसको और फिर से हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसको हम अब रोटी की तरह बेल लेंगे। बस हमें एकदम ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा ही हमें पराठों को मोटा ही रखना है। तो देखिए पराठे हमारे बन गए हैं। अब इसी तरीके से हम सारे पराठों को बना करके ले लेंगे। तो अब चलिए हम इसको सेंक लेते हैं। तो यहाँ पे हमने तवा गरम कर लिया है और इसमें हमने पराठे को डाल दिया है। पराठा एक तरफ से सिक चुका है, अब हम दूसरी तरफ से भी इसको सेंक लेते हैं। अब यहाँ पे हम घी या फिर ऑयल लगा करके इन पराठों में लगा देंगे और दूसरी तरफ से भी पलट करके हम इसमें घी या फिर ऑयल जो भी आप खाते हैं वो लगा सकते हैं इस तरीके से। तो देखिए हमने दोनों तरफ से अच्छी तरह से इसमें तेल को लगा लिया है। अब इसको हम इस तरीके से दबाते हुए दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेंक लेंगे। देखिए तो देखिए ये पराठा कितनी अच्छी तरह से फूल भी जा रहा है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से दोनों तरफ से उलट पलट कर हम इसे सेक लेंगे। और चलिए अब हम दूसरे पराठे को भी बनाकर दिखा देते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने इस पराठे को डाला और एक तरफ से इसको पलट लिया। फिर हम इसमें घी या फिर ऑयल जो भी आप खाते हैं वो लगा लें और इसको पलट करके हम दूसरे साइड से भी लगा लेंगे तेल या फिर घी। और देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है हमारा पराठा, आप देख सकते हैं। इस तरीके से इसे उलट उलट पलट कर दोनों तरफ से हमें अच्छी तरह से सेक लेना है। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से इसे हम दोनों तरफ से बराबर सेकना है। तो यहाँ पे पराठे हमारे सेक चुके हैं। इसी तरह हम सारे पराठे को बना लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे हमने सारे पराठों को बना लिया है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों इस पराठे को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ना ही इसमें हमें गोभी को कद्दूकस करना है, ना ही आलू को उबालना है, हमें कुछ भी नहीं करना है। बस बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको बनाना है। तो देखिए आप देख सकते हैं पराठे को, ये कितने अच्छे बने हैं और ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं कि आप इसको मुट्ठी में बंद कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट है, मुंह में डालते ही ये एकदम से घुल जाएंगे। ये इतने ज़्यादा सॉफ्ट है, इसे बिना दांत वाले लोग भी आसानी से खा सकते हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको इसको खोलकर भी दिखा देती हूँ अंदर से। देखिए ये कितने अच्छे दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं। और ये कितने बराबर परफेक्ट तरीके से इसके अंदर फिलिंग को मैंने भरा है। तो बस इसी तरीके से आप इसको बनाइए। और यहाँ पे मैं इसे टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसे चटनी के साथ, दही के साथ, किसी के भी साथ खाइए, सबके साथ टेस्टी ही लगेगा। तो बस इसी तरीके से इस पराठे को बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कीजिए। और दोस्तों अगर आपको मेरी ये पराठे की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।